नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं अपने पहले संपादकीय से, जिसका शीर्षक है रोड बम्प्स। इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू के दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं विस्तार के साथ इस संपादकीय को। संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है पंद्रहवां वित्त आयोग। भारतीय संविधान में वित्त आयोग की चर्चा की गई है और वित्त आयोग की चर्चा दो अनुच्छेदों में है, अनुच्छेद 280 और अनुच्छेद 281। अनुच्छेद 280 के अंतर्गत तीन प्रावधान हैं। पहले प्रावधान के अंतर्गत यह व्यवस्था की गई है कि राष्ट्रपति प्रत्येक पांच वर्ष की समाप्ति पर पांच सदस्यीय एक वित्त आयोग का गठन करेगा। वहीं दूसरे प्रावधान के अंतर्गत यह व्यवस्था है कि आयोग की सदस्यता के लिए योग्यता निर्धारण की शक्ति संसद के पास है और तीसरे प्रावधान के अंतर्गत आयोग के कर्तव्यों का जिक्र है, जिसके अंतर्गत यह है कि संघ एवं राज्य के मध्य वित्तीय साधनों की स्थिति की समीक्षा वित्त आयोग के द्वारा की जाएगी। वहीं वित्त आयोग स्थिर और स्थायी राजकोषीय परिवेश के निर्माण के लिए सुझाव देगा। अगर अनुच्छेद 281 की बात करें तो इसके अंतर्गत आयोग के द्वारा जो सिफारिशें राष्ट्रपति को सौंपी गई है, राष्ट्रपति उन सिफारिशों को संसद में प्रस्तुत करेगा। अभी तक पंद्रह वित्त आयोग का गठन हो चुका है और अद्यतन वित्त आयोग है पंद्रहवां वित्त आयोग, जिसका गठन किया गया एन के सिंह की अध्यक्षता में। और पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा जो अनुशंसाएं या सिफारिशें दी गई हैं वह लागू रहेंगी किस अवधि तक? 2021-22 से 2025-26 तक। पंद्रहवें वित्त आयोग की जो रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी गई है वह चार वॉल्यूम में है, जिसमें पहला और दूसरा वॉल्यूम मुख्य है, जबकि तीसरा और चौथा वॉल्यूम क्रमशः केंद्र एवं राज्य सरकार के लिए है। अगर तीसरे वॉल्यूम की बात की जाए तो इसमें केंद्र सरकार के लिए मध्यम अवधि चुनौतियों का परीक्षण किया गया है। उसके अलावा मध्यम अवधि चुनौतियों से संबंधित रोड मैप की भी चर्चा उसमें की गई है। और चौथे वॉल्यूम में प्रत्येक राज्यों के न केवल वित्तीय स्थिति की समीक्षा है, बल्कि प्रत्येक राज्य के वित्तीय स्थिति से संबंधित चुनौतियों को भी उसमें संबोधित किया गया है। अब सवाल यहां पर यह है कि इस आयोग की रिपोर्ट कब सार्वजनिक होगी?
तो जैसा कि अंदेशा है, आगामी शीत सत्र में हो सकता है कि यह संसद के पटल पर रख दिया जाए, और अगर शीत सत्र में ऐसा नहीं होता है तो फिर 2021-22 वित्त वर्ष के लिए जब बजट को प्रस्तुत किया जाएगा तब संसद के पटल पर वित्त आयोग की रिपोर्ट को रखा जाएगा। अब यहां पर यह कि भविष्य में पंद्रहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट की सिफारिशों पर सरकार कार्य कर रही है या नहीं कर रही है, तो फिर ये तो पता चलेगा उनके कार्य के अनुसार। मतलब ये कि सरकार का कार्य यह स्पष्ट करेगा कि आयोग की सिफारिशों को सरकार ने स्वीकार किया है या स्वीकार नहीं किया है। क्योंकि जब चौदहवें वित्त आयोग ने कर विभाज्य पूल में राज्य की हिस्सेदारी को 32% से बढ़ाकर 42% किया, तब केंद्र ने इस सिफारिश को स्वीकार कर लिया। तो राज्य का उत्साहित होना वाजिब है। परंतु हुआ क्या कि वास्तविक हस्तांतरण की राशि की अगर बात की जाए तो पिछले कुछ वर्षों में यह देखा जा रहा है कि वास्तविक हस्तांतरण की राशि कम हुई है। अब उसका कारण क्या है? इसका कारण है विमुद्रीकरण और जीएसटी। अब हमें यह पता है कि विमुद्रीकरण और जीएसटी के बाद देश में आर्थिक क्रियाकलाप की गति धीमी हुई और आर्थिक क्रियाकलाप की गति की धीमी होने के कारण आय के दोनों प्रकार, मतलब ये कि व्यक्तिगत आय और कंपनी की आय, इन दोनों प्रकार के आय में क्या हुई, कमी आई। और दोनों प्रकार की आय में कमी होने के कारण सरकार के जहां पर व्यक्तिगत आयकर संग्रह में कमी आई, वहीं निगम कर संग्रह में भी कमी आई। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि सरकार के सकल कर राजस्व में कमी आई, और जब सरकार के सकल कर राजस्व में कमी आएगी तो फिर राज्यों को जो 42% हिस्सा मिलता है तो राज्यों के भी राजस्व हस्तांतरण में कमी आएगी। अब देखिए हुआ यूं कि हाल के वर्षों में सकल राजस्व संग्रह में जो कमी आई, तो केंद्र ने क्या किया कि उसे जो अतिरिक्त राजस्व की आवश्यकता थी उसकी पूर्ति केंद्र ने उपकर एवं अधिभार के माध्यम से की, मतलब ये कि सेस और सरचार्ज के माध्यम से की। अब अगर हम विभाज्य पुल की बात करें तो देखिए विभाज्य पुल क्या है कि इसमें सभी केंद्रीय कर शामिल होते हैं, लेकिन इसमें शामिल नहीं किया जाता है क्या, उपकर और अधिभार। तो अब आप समझ गए होंगे कि यहां पर उपकर और अधिभार की क्या भूमिका है। और जो सकल कर राजस्व होता है जिसमें कि उपकर और अधिभार शामिल नहीं होता है, यही केंद्र और राज्य के बीच में वितरित किया जाता है। इधर कुछ ऐसी घटनाएं हुई हैं जिसने कर राजस्व हस्तांतरण के मामले में राज्य की चिंता को बढ़ा दिया है। देखिए क्या है वो कारण। पहला, जीएसटी क्षतिपूर्ति। जीएसटी लागू होने के बाद राज्यों को अप्रत्यक्ष कर के संबंध में कम राजस्व प्राप्त करने की आशंका थी। इसी आशंका को दूर करने के लिए जीएसटी क्षतिपूर्ति का प्रावधान लाया गया।
जिसमें केंद्र ने राज्यों के राजस्व कमी को पूरा करने का वादा किया, परंतु केंद्र चालू वित्त वर्ष में राज्यों की राजस्व क्षतिपूर्ति को पूरा करने के लिए कई विकल्प लेकर सामने आ गई। इससे राज्यों के मध्य राजस्व हस्तांतरण से संबंधित शंका बढ़ी है। वहीं केंद्र ने पंद्रहवें वित्त आयोग के समक्ष जो टर्म ऑफ रेफरेंस रखा, तो उसमें आयोग को यह कार्य दिया गया था कि आयोग आकलन करे। आखिर किस बात की? तो पहला यहां पर यह कि रक्षा और सुरक्षा से संबंधित जो व्यय हुए तो उनके लिए एक नॉन लैप्सेबल फंड बन सकता है या नहीं बन सकता है। वहीं दूसरा कि केंद्र जिन सुधारों को आवश्यक समझती है उन सुधारों के संबंध में राज्यों का प्रदर्शन कैसा है और फिर उन प्रदर्शनों को आधार बनाकर राज्यों को प्रोत्साहन पैकेज दिया जाए। अब जैसे इस सुधार के अंतर्गत हम डीबीटी को रख सकते हैं। वहीं तीसरा कारण देखिए, तीसरा कारण क्या है कि राज्यों के मध्य संसाधन आवंटन के लिए पंद्रहवें वित्त आयोग में जनसंख्या का जो आधार है वह 1971 की जनगणना के स्थान पर 2011 की जनगणना को शामिल किया गया है। तो अब दक्षिण के राज्य यह मानते हैं कि जनसंख्या वृद्धि का जो उन्होंने उचित प्रबंधन किया है, तो फिर यह उनके लिए प्रोत्साहन की बजाय क्या हो गया, यह उनके लिए एक सजा हो गई। अब अगर हम वर्तमान में विभिन्न राज्यों की वित्तीय स्थिति का आकलन करें तो आरबीआई के राज्य वित्तीय रिपोर्ट के अनुसार राज्यों की वित्तीय स्थिति अच्छी नहीं है और राज्यों की इस वित्तीय स्थिति को महामारी ने और बदतर बना दिया है। अब पिछले वर्ष क्या हुआ था कि वित्त आयोग ने 2020-21 वित्त वर्ष के लिए अंतरिम रिपोर्ट प्रस्तुत की थी और उसका कारण क्या बताया था? उसका कारण यह बताया था कि विमुद्रीकरण और जीएसटी के रूप में सरकार ने जिस सुधार को अपनाया है उसके कारण अर्थव्यवस्था की गति क्या हो गई, वह धीमी हो गई है। इसी कारण अगले पांच वर्ष की भविष्यवाणी करना अभी एक कठिन कार्य होगा। तो अब यहां पर यह है कि जब वित्त आयोग ने अंतिम रिपोर्ट सौंपी है तो महामारी ने अर्थव्यवस्था की स्थिति को पूर्ण रूप से अनिश्चित बना दिया है। तो अब यहां पर क्या होना चाहिए? तो होना यह चाहिए कि केंद्र राज्य के मन में यह जो डर है उस डर को, आशंका को दूर करने के लिए जल्द से जल्द पंद्रहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट को संसद में प्रस्तुत करे, ताकि राज्यों की जो चिंता है उन चिंताओं को बातचीत के माध्यम से दूर किया जाए।
और इसका लाभ यहां पर यह होगा कि राज्य जो आगामी बजट का निर्माण करेंगे उसमें निश्चितता होगी। वहीं केंद्र के द्वारा अगर राज्यों की चिंता को स्वीकार कर लिया जाता है तो आगामी वर्षों में यह जो संघवाद है उसकी भावना मजबूत होगी और केंद्र और राज्य मिलकर फिर से भारत को उच्च वृद्धि दर प्राप्त कराने में सफल होंगे। तो इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने पंद्रहवें वित्त आयोग के आधार पर राज्य के समक्ष मौजूद वित्तीय चुनौतियों पर चर्चा की। बढ़ते हैं अपने अगले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है डोज ऑफ ऑप्टिमिज्म। इस संपादकीय को लिया गया है हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इसका आधार क्या है? आधार है कोविड नाइनटीन महामारी टीका। और यह टीका कौन सी है? यह टीका है B N T one sixty two B two और यह टीका है फाइजर कंपनी की, जिसको विकसित किया है जर्मनी की एक छोटी सी कंपनी, नाम है बायोनटेक। अगर इस कोविड नाइनटीन महामारी टीके की बात की जाए तो यह नब्बे प्रतिशत ही प्रभावी होगा। और यह कैसे पता चला है? तो यह पता चला है चौरानवे वॉलंटियर्स के सैंपल के आधार पर। हाँ, यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि यह जो वॉलंटियर्स हैं तो ये वॉलंटियर्स किस हद तक कोरोना वायरस से संक्रमित थे या किस स्तर तक कोरोना वायरस से संक्रमित थे यह पता नहीं है। और वहीं जो यह नब्बे प्रतिशत तक प्रभावी है, इसकी जानकारी कैसे मिली है तो कंपनी की प्रेस विज्ञप्ति से। मतलब यह है कि विस्तृत चिकित्सकीय आंकड़े अभी इस टीका के संदर्भ में उपलब्ध नहीं है। और तो और अंतिम निर्णय तो नियामक संस्थाओं के द्वारा किया जाएगा और यह नियामक संस्था कहां की होगी? तो पहले यूरोप की और फिर अमेरिका की और उसके बाद शेष विश्व की। तो मतलब यह कि शेष विश्व को अभी प्रतीक्षा करनी है और जिसमें भारत भी है। अगर कोविड नाइनटीन महामारी टीका की बात भारत के संदर्भ में की जाए तो देखिए कि भारत में सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड और भारत बायोटेक की कोवैक्सीन, इन दोनों दवाइयों को छोड़कर, मतलब इन दोनों टीकों को छोड़कर अभी एक भी वैक्सीन तीसरे स्तर के परीक्षण में नहीं है। मतलब केवल यही दोनों टीके वैक्सीन परीक्षण के तीसरे स्तर पर मौजूद हैं। अब देखिए कि B N T one sixty two B two टीका यह आधारित है किस पर? मैसेंजर आरएनए तकनीक पर। अगर हम आरएनए की बात करें तो यह राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है जो सभी जीवित कोशिकाओं में उपस्थित होता है और यह डीएनए से निर्देश प्राप्त करता है जो प्रोटीन संश्लेषण को नियंत्रित करता है। वहीं अगर हम बात करें मैसेंजर आरएनए की तो ध्यान दीजिएगा कि मैसेंजर आरएनए अणुओं का एक बड़ा परिवार है जो डीएनए से राइबोसोम पर मनुष्य की जेनेटिक इंजीनियरिंग को क्या करता है, वो वहां से उसे हस्तांतरित करता है। यह कोशिकाओं का एक ऐसा मॉलिक्यूलर ब्लूप्रिंट देता है जिस पर चलकर कोशिकाएं किसी भी तरह का प्रोटीन बना सकती है। और एमआरएनए के आधार पर जो विकसित टीका होता है, उस विकसित टीका का साइड इफेक्ट काफी कम होता है। मतलब ये कि साइड इफेक्ट की संभावना काफी कम होती है। वहीं इसके निर्माण में काफी कम खर्च होता है। परंतु अभी तक एमआरएनए आधारित कोई भी वाणिज्यिक टीका विश्व में उपलब्ध नहीं है। फिर हम आते हैं B N T one sixty two B two टीका पर। तो देखिए, इस टीका के अगर भंडारण से संबंधित तापमान की बात की जाए तो वह कितना है? वह शून्य से माइनस सत्तर डिग्री तक है। वहीं इसकी ढुलाई संभव होगी किस तापमान पर? शून्य तापमान पर, क्योंकि उससे नीचे के तापमान पर हम अगर देखें तो परिवहन से संबंधित साधन उपलब्ध नहीं है। और यहां पर चिंता इस बात की है कि अगर शून्य तापमान पर इस टीके की अगर ढुलाई होती है तो फिर 24 घंटे तक ही इस टीके का असर हो पाएगा। 24 घंटे के बाद इसका असर क्या होगा, वह कम होगा। और इसमें एक जटिलता है। जटिलता यह है कि 3 सप्ताह के पश्चात इसकी दूसरी खुराक को लेना आवश्यक है। तो मतलब यहां पर यह है कि इस टीके से संबंधित सबसे बड़ी समस्या क्या है, वह है भंडारण की, परिवहन की। अब अगर भारत की हम बात करें तो भारत में कोल्ड स्टोरेज की क्षमता अत्यंत ही सीमित है और अगर प्रभावी टीका भंडारण क्षमता की बात करें तो उसकी भी स्थिति अच्छी नहीं है। तो इस स्थिति में भारत को क्या करना चाहिए? तो भारत के लिए यह आवश्यक है कि एमआरएनए तकनीक पर कार्य करे। एमआरएनए तकनीक पर आधारित जो टीका है उसके उचित भंडारण और परिवहन की व्यवस्था करे। मतलब ये कि उसके भंडारण और परिवहन से संबंधित अवसंरचना का निर्माण करे और ऐसे निर्णय कुछ महीनों में ही हो जाने चाहिए। और अगर यह संभव नहीं हो पाता है तो फिर एमआरएनए तकनीक आधारित टीके से भिन्न अन्य टीकों के विकास के लिए समर्थन को दुगुना कर दे। मतलब ये, अगर उनको वित्तीय समर्थन की आवश्यकता है अगर किसी कंपनी को, तो फिर भारत सरकार के द्वारा वह समर्थन उन्हें मिलनी चाहिए। अगर भारत इस दिशा में चूकता है तो फिर देश लंबे समय तक महामारी के साय में रहेगा। इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने एमआरएनए तकनीक आधारित वैक्सीन एवं भारत में कोविड नाइनटीन वैक्सीन के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की। यह रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि अर्थव्यवस्था में मौजूद चुनौतियों को दूर करने के उपाय बताएं। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.